नमस्कार दोस्तों, आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को ये देख सकते हैं, वीडियो में ये है गुड़, इसके बहुत सारे आयुर्वेदिक लाभ बताने वाले हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, हमारे चैनल का मकसद यूट्यूब से पैसा कमाना नहीं है, बल्कि हम अपने चैनल के माध्यम से आप सभी तक आयुर्वेद की जानकारी पहुंचाने की कोशिश करते हैं, ताकि आप सभी लोग हमेशा स्वस्थ रहें, हमेशा निरोग रहें। दोस्तों, मैं बोलता हूं कि हेल्थ गुरुजी एक यूट्यूब चैनल ही नहीं, एक परिवार है जिसमें आप सभी सदस्य जुड़े हुए हैं। आप सभी हमेशा स्वस्थ रहें, निरोग रहिए, मैं भगवान से कामना करता हूं। लेकिन बड़ा दुर्भाग्य की बात है कि भारत भूमि से आयुर्वेद की जानकारी 90% समाप्त हो चुकी है। लोगों को अब आयुर्वेदिक दवा के ऊपर विश्वास नहीं रहा है, लोग आयुर्वेद से घृणा करते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं होता दोस्तों आयुर्वेद में ही जीवन छुपा है। जी हाँ, आयुर्वेद में ही जीवन छुपा है। हम अपने चैनल के माध्यम से भारत की हर कस्बे में, हर गांव में, हर शहर में आयुर्वेद की जानकारी को जन जन तक फैलाना चाहते हैं, फ्री में, बिना किसी पैसे के। इस छोटे से कार्यक्रम में आप हमारा योगदान जरूर दें, इस वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें। मित्रों, हम उन लोगों को बताना चाहते हैं कि जो लोग डॉक्टरों को मोटी रकम दे, देते हैं, डॉक्टरों को जा करके कहते हैं कि हमारे ये परेशानी हमें ठीक कर। देखिए, आयुर्वेदिक तरीके से आप खुद की चिकित्सा कर सकते हैं मित्रों। छोटे छोटे परेशानी को घरेलू नुस्खे से आयुर्वेदिक दवा से समाप्त किया जा सकता है, डॉक्टरों को जा करके मोटी रकम देने की जरूरत नहीं है। तो जानकारी आगे बढ़ाते हुए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, गुड़ का सेवन हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। चीनी की अपेक्षा गुड़ अधिक लाभकारी होता है। आजकल चीनी का प्रयोग अधिक होने के कारण लोग जो है गुड़ का प्रयोग कम करते जा रहे हैं, जबकि गुड़ में दोस्तों आपके पाचन शक्ति को तेजी से बनाए रखने के लिए औषधि गुण छुपा होता है, पाए जाते हैं। ये सर्दी, खांसी, जुकाम, बंद मासिक धर्म को खोलने का काम करते हैं। सिर के दर्द को, पेट के दर्द को, पेट में गैस भर रहा है, कब्जा भर रहा है, यहाँ तक कि दोस्तों आपके पेट में अगर जलन होते हैं, सीने में दर्द होता है, किसी भी प्रकार के अगर पेटों में ऐंठन होते हैं, उसे दूर करने का काम करते हैं। शरीर की खून के खराबी को भैया ठीक करने का काम करते हैं। गुड़ को अलग अलग जगहों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। कई जगह कई जगह इसे जो है गुड़ बोलते हैं, कई जगह इसे गेड़ के नाम से जानते हैं, तो कई जगह इसे ईख की ऐठा के नाम से जानते हैं या ईख पेठा के नाम से जानते हैं। इसे आपके यहाँ किस नाम से जाना जाता है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। जानकारी को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, थोड़ी भी जानकारी अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को subscribe करना और अपने फायदे के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। गुड़ का प्रयोग सबसे पहले सर्दी, खांसी, जुकाम को दूर करने के लिए किया जाता है। अगर 10 ग्राम गुड़ को 40 ग्राम ताजे दही और 3 ग्राम काली मिर्च के चूर्ण के साथ रोजाना सुबह तीन दिनों तक नियमित रूप से इसका सेवन किया जाए तो सर्दी, खांसी, जुकाम जड़ से समाप्त हो जाते हैं, ठीक हो जाते हैं दोस्तों। जी हाँ, सर्दी, खांसी, जुकाम जड़ से समाप्त हो जाते हैं। ये सर्दी, खांसी, जुकाम को दूर करने का काम करते हैं, ठीक करते हैं। दमा के लिए दोस्तों, दमा रोग होने पर तीन ग्राम तीन से दस ग्राम तक की मात्रा में गुड़ का प्रयोग करना चाहिए। सरसों के तेल में मिला करके अगर 21 दिन तक खाया जाए तो बिल्कुल ही दमा के रोग में काफ़ी आराम मिलता है, ठीक हो जाते हैं।
कफ भी ठीक हो जाते हैं। मूत्र रोग में यानी कि पेशाब करते समय अगर आपको कष्ट होता है, जलन होता है, तो गुड़ को आंवले के चूर्ण के साथ सेवन करने से वीर्य की वृद्धि होती है और पेशाब करने में जो कष्ट होती है वो कष्ट नहीं होते। पेट के रोग में, जी हाँ, पेट के रोग में जैसे कि आपके पेट में दर्द होता है, पेट में ऐंठन होता है, खाना खाने के बाद पचता नहीं है, तो खाना खाने के बाद छोटा सा गुड़ खाइए, खाना खाने के बाद जो पचता नहीं है जल्दी से पचने लगते हैं। यहाँ तक कि दोस्तों ये भी देखा गया आधा सीसी सिर दर्द में भी इसका प्रयोग होता है, यानी कि माइग्रेन हम जिसे बोलते हैं, तो सूर्य निकलने के साथ जो दर्द होता है उसे हम आधा सीसी के नाम से जानते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, 12 ग्राम गुड़ को 6 ग्राम घी के साथ मिला करके सुबह शाम सूर्योदय से पहले तथा रात को सोते समय आपको खाना है। इसे सूर्य उदय समय जो होने वाले आपके आधा सीसी जिसे हम अधका पारी बोलते हैं, ये दर्द समाप्त हो जाते हैं। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको जरूर पसंद आया होगा। जानकारी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।